तो ये देखिए, ये है Pizza का बेस जो कि डोसा का है। ये डोसा भी बेसिकली चावल और दाल का बनता है, पर ये बेसन और सूजी का बना हुआ है। इसमें इन्होंने काफ़ी सारी सॉसेज मिक्स करके डाली हैं, जैसे कि Pizza सॉस हो गई, ग्रीन चिली सॉस हो गई, केचप हो गई। और अब इसे थोड़ी देर अच्छे से सिकने दे रहे हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है। और भैया ने कटिंग इसकी पहले ही कर दी है। तो ये देखिए कितने अच्छे तरीके से कटिंग हो रही है यहाँ पे। और इसे सिकने दिया जा रहा है। उसके बाद इन्होंने ग्रीन वो कैप्सिकम डाली, थोड़ी सी चिली डाली है, प्याज कटी हुई डाली है इन्होंने, और डाला है इन भैया ने थोड़ा सा मसाला, पता नहीं इनका अपना ही मसाला है ये, और बहुत फेमस शॉप है। फिर इन्होंने ऑलिव्स डाले हैं, एलिपेनोस डाले हैं, वो भी छोटे छोटे काट काट के डाले थे इन्होंने, पूरे पूरे नहीं डाले थे, क्योंकि और फिर इनको ना फिर अच्छे से खाया जा सकता है, वरना वो पूरे पूरे चंक्स मुंह में आते हैं। फिर इन्होंने फिर से कोई एक अपना मसाला डाला इन्होंने, बहुत ही yummy बन के तैयार हुआ था ये डोसा, Pizza Dosa है ये। और अब इसे थोड़ा सा सेक रहे हैं भैया। फिर इसमें आप डाल ये डालेंगे, ऑप्शनल है सारी चीज़ें, सारी वेजेस ऑप्शनल है, जो आपको खाना हो वैसे खाइए, पर इन्होंने कॉर्न भी डाला है। और अब इसके ऊपर डालेंगे खूब सारी चीज़, एकदम मतलब मुंह में पानी आ रहा था जब ये भैया बना रहे थे, तो बहुत ही yummy Pizza बनके तैयार हुआ था ये। और जब थोड़ा सा हल्का सा मोज़रेला चीज़ थोड़ी सी मेल्ट हो जाए, उसके बाद इन्होंने फिर से वही केचप और मेरे ख्याल से स्पाइसी थी थोड़ी ये वाली केचप, तो हाँ कटिंग इन्होंने पहले ही कर दी थी और उसके बाद इन्होंने प्लेटिंग करी, और जो कटिंग करी थी उसी तरीके से इन्होंने, इनकी प्लेट थोड़ी छोटी थी पर बड़ी होती तो और भी अच्छा प्रेजेंटेशन होता, इनका प्रेजेंटिंग होती। तो ये देखिए ऐसे स्लाइसेस निकाल निकाल के भैया ने चटनी के संग सर्व करा था। बाय।